तो बच्चों, इस कक्षा में हम पढ़ेंगे समिश्र संख्या। पिछली कक्षा में आपने वर्ग समीकरण पढ़ा था, जहां पर a x square plus b x plus c equal to zero और a not equal to zero हो तो ये एक वर्ग समीकरण होता है। और इसका हल हमने लिखा था x equal to minus b plus minus root over b square minus four a c upon two a. और यहाँ पे d की तीन स्थितियाँ आती है। जब d का मान शून्य के बराबर होता है तो आप कहते हैं कि ये जो दिया गया वर्ग समीकरण है इसके दो मूल मिलेंगे और दोनों के दोनों समान होंगे और वास्तविक होंगे। इसमें एक स्थिति और आती है जहां पर d का मान धनात्मक होगा, और जब d का मान धनात्मक होता है तब हम ये कहते हैं कि जो दिए गए वर्ग समीकरण है इसके दो मूल वास्तविक होंगे और दोनों के दोनों असमान होंगे। इसका अर्थ यह है कि दोनों मूल अलग-अलग संख्याएं होंगी। जब d का मान ऋणात्मक संख्या आती है तब हम वहां कहते थे कि ये जो समीकरण दिया गया है इसके मूल काल्पनिक होंगे। तो इसका हम अध्ययन आगे करेंगे। तो अब हम एक उदाहरण देखते हैं। X square plus four x plus four equal to zero, ये एक वर्ग समीकरण है और इसकी तुलना हम वर्ग समीकरण के मानक रूप a x square plus b x plus c equal to zero से करें तो हमें मिलेगा, देखिए यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर ए है और यहाँ पर एक है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि ए बराबर एक, गुणांकों की तुलना कर रहे हैं, यहाँ पर बी एक्स के साथ में बी है और यहाँ पर एक्स के साथ में फोर है, प्लस फोर है, तो ये हो जाएगा b equal to four and then c equal to four. और ये हम जानते हैं कि डिस्क्रिमिनेंट d या विभेदक या विविधकर भी जिसे कहते हैं, d इक्वल टू होता है b square minus four a c. तो यहाँ पर जो हमें वैल्यू मिली है उसे हम लिख लेते हैं। B की वैल्यू है four, four square then four a, a की वैल्यू है one and then c equal to four. तो यहाँ पर इसे हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा sixteen minus sixteen equal to zero, d equal to zero. ये हमें दर्शाता है कि जब भी किसी वर्ग समीकरण के लिए d या विविधकर का मान शून्य होता है तो हमें इसके दो मूल दोनों के दोनों वास्तविक होंगे और दोनों के दोनों समान होंगे। तो इसे हम हल करके देख लेते हैं कि इसके जो दो मूल मिल रहे हैं वो हमें समान मिल रहे हैं या फिर नहीं। तो ये वर्ग समीकरण है, इसे हम दो तरीके से हल कर सकते हैं। एक है सूत्र विधि, जिसमें हमने देखा कि a x square plus b x plus c equal to zero, हम लिखते हैं x equal to minus b plus minus root over b square minus four a c upon two a. इसमें हम गुणांकों को रखेंगे और हल करेंगे तब भी हमें मान मिल जाएगा। और दूसरा है मध्य पद को हम दो भागों में तोड़कर भी हम इसे हल कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। X square plus four x plus four equal to zero. यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है वो एक है और यहाँ पर जो सी या कांस्टेंट या अचर राशि है वो चार है। ये फोर और वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा फोर। तो ये जो फोर है इसे हमें ऐसे स्प्लिट करना है, दो भागों में तोड़ना है, जिसे गुणा करने पर हमें फोर मिलना चाहिए या चार मिलना चाहिए और जोड़ने या घटाने पर भी चार मिलना चाहिए।
तो ये है दो और दो, तो इसे हम लिख लेंगे x square plus two x plus two x plus four equal to zero. प्रथम दो पदों से और अंतिम दो पदों से हम कुछ उभयनिष्ठ निकालेंगे। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर x जो है वो दोनों में कॉमन है। यहाँ से जब हम x को कॉमन लेंगे तो हमारे पास बचेगा x plus two. Similarly यहाँ पर देखिए ये टू एक्स प्लस फोर है, तो यहाँ से हम टू को कॉमन ले सकते हैं। टू जब कॉमन लेंगे तो यहाँ पर अगले ब्रैकेट में होगा two into x plus two equal to zero. अब इन दोनों पदों में x plus two जो है वो कॉमन है, तो हम x plus two को कॉमन ले लेंगे। इसके बाद ये जो वैल्यू बच गई ये x और ये दूसरी वैल्यू बच गई टू इक्वल टू ज़ीरो। आप इसे दूसरे तरीके से भी देख सकते हैं कि ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमें मिलता है a square plus b square plus two a b. ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है। अब देखिए दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य के बराबर है तो हमें मिलेगा x plus two equal to zero या फिर x plus two equal to zero, x equal to minus two और x equal to minus two. तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि ये हमें जो वर्ग समीकरण मिला था x square plus four x plus equal to zero और इसके लिए हमें डी का मान जीरो मिला था। तो हमने कहा था कि ऐसे समीकरण जिसके लिए डी का मान शून्य मिलता है उसके दो समान मूल मिलते हैं जो कि वास्तविक होते हैं। तो यहाँ पर x का मान ऋण दो और x का मान ऋण दो है, तो इस तरीके से ये प्रूफ होता है। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं, x square plus five x plus six equal to zero. यहाँ पर भी हम इसकी तुलना वर्ग समीकरण के मानक रूप से करेंगे तो हमें मिलेगा a equal to one, b equal to five और c equal to six. कैसे तुलना करते हैं, थोड़ी देर पहले हमने देखा था। अब इसके लिए हम d का मान निकालते हैं, that is b square minus four a c. B का जो मान है ये पाँच है और a और c, a का मान एक है और c का मान है छः या फिर सिक्स। इसे जब हल करेंगे तो मिलेगा पच्चीस ऋण चौबीस इक्वल टू एक। इस तरीके से d का मान जो है ये एक धनात्मक राशि है, शून्य के बराबर नहीं है, धनात्मक राशि है। तो इस स्थिति में हमें जो वर्ग समीकरण के मूल या हल मिलते हैं वो दो असमान किंतु वास्तविक मूल मिलते हैं। तो इस वर्ग समीकरण को हम हल करके देखते हैं। X square plus five x plus six, तो मध्य पद को हम तीन और दो, दो ऐसे भागों में स्प्लिट कर लेते हैं, तो ये हमें मिलेगा x square plus three x plus two x plus six equal to zero. इन दोनों पदों को हम आगे पीछे लिख सकते हैं, इसमें कोई दुविधा नहीं हो सकती है। लेकिन जब हम दोनों पदों में उभयनिष्ठ निकालेंगे और दोनों संख्याएं या दोनों पद अगर समान मिल रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि हमने जो बीच के पदों को दो भागों में तोड़ा है वो सही है। तो देखिए ये प्रथम दो पद और अंतिम दो पद, इन दोनों पदों से हम x को कॉमन ले सकते हैं तो हमें मिलेगा x plus three. Similarly यहाँ पर देखिए टू एक्स प्लस सिक्स है, यहाँ से हम टू को कॉमन ले सकते हैं तो टू एक्स प्लस थ्री। देखिए यहाँ पर x प्लस थ्री और यहाँ पर x प्लस थ्री दोनों समान आए हैं, तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि हमने यहाँ पर जो पाँच एक्स को या फाइव एक्स को हमने दो पार्ट में स्प्लिट किया था ये हमने सही किया है। अब x plus three, x plus three जो दोनों में कॉमन है इसे हम कॉमन ले लेते हैं, हमारे पास अगली वैल्यू बचेगी ये x और ये टू, एक्स प्लस टू।
दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है तो हमें मिलेगा x plus three equal to zero या फिर x plus two equal to zero. इसे जब हल करेंगे पक्षांतर करने पर ये x equal to minus three आ जाएगा और x equal to हमें माइनस टू मिल जाएगा। तो ये देखिए, इसे हल करने के पहले हमने विविधकर विधि से या फिर डिस्क्रिमिनेंट से हमने बताया था कि इस वर्ग समीकरण को हल करने पर हमें जो x के मान मिलेंगे दोनों वास्तविक संख्याएं होंगी, दोनों परंतु दोनों भिन्न भिन्न होंगी। अगला वर्ग समीकरण है x square plus one equal to zero. इसकी तुलना हम फिर से वर्ग समीकरण के मानक रूप से जब करें तो हमें मिलेगा a equal to one और b equal to zero. देखिए यहाँ पर x का गुणांक b है लेकिन यहाँ पर x वाला पद नहीं है, इस वजह से हम b equal to zero लिखेंगे और यहाँ पर c है और यहाँ पर वन है, तो ये हमें मिल जाएगा c equal to one. इसके लिए डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं, d equal to b square minus four a c. B का मान है शून्य और चार, और यहाँ से ए और c ये दोनों मान हम रख देंगे, यहाँ से ये वन और वन दोनों को जब गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा ऋण चार। तो यहाँ से जो d का मान है ये ऋणात्मक संख्या है। तो पिछली कक्षा में हमने देखा था कि जब भी d का मान ऋणात्मक आता था तो हम कहते थे कि समीकरण के जो मूल है वो काल्पनिक है या फिर अवास्तविक है। तो ये जो सम्मिश्र संख्या का कंसेप्ट या अवधारणा है वो यहीं से शुरुआत होती है। तो x square plus one equal to zero, एक एक आइलर नाम के फ्रेंच मैथमेटिशियन हुए थे जिन्होंने इसको सॉल्व किया था। उन्होंने ये लिखा कि x square equal to minus one, ये जो प्लस वन है इसको उन्होंने पक्षांतर कर दिया, हमें मिला माइनस वन। फिर उन्होंने कहा कि x equal to plus minus root over minus one. देखिए यहाँ पर ये वर्ग है तो राइट हैंड साइड पर जाकर के वर्गमूल हो जाएगा। ये जो राशि दिख रही है इसे उन्होंने आयोटा कहा, उन्होंने कहा आयोटा इक्वल टू इसको रूट ओवर माइनस वन। तो ये जो आयोटा का मान है इसे हल करके हम कुछ और वैल्यूज निकाल लेते हैं, जैसे कि आयोटा स्क्वायर। तो आयोटा स्क्वायर का मतलब क्या है कि इस राशि का हमें वर्ग करना है, दोनों पक्षों में जब वर्ग करेंगे तो हमें मिल जाएगा माइनस वन। अब आयोटा का घात तीन हमें लिखना है या आयोटा क्यूब लिखना है, तो इसे हम लिख सकते हैं आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा। ध्यान रखिए इसे आई नहीं कहते, आयोटा कहते हैं। तो iota cube equal to iota square into iota, और हम देख रहे हैं यहाँ पर कि आयोटा स्क्वायर की जो वैल्यू है ये माइनस वन है, तो माइनस वन वैल्यू यहाँ पर रख देंगे, तो माइनस वन इंटू आयोटा जब करेंगे तो हमें मिलेगा iota cube equal to minus iota. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स में से एक है। पहला ये कि iota equal to square root over minus one, दूसरा important result iota square equal to minus one, and then iota cube equal to minus iota.
अब आयोटा का पावर फोर के लिए हम वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। तो आयोटा का पावर फोर है, इसे हम लोग आयोटा स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं। देखिए, ये पावर से टू और टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें फोर मिल जाएगा। और थोड़ी देर पहले हमने यहाँ पे देखा था कि आयोटा स्क्वायर जो है वो माइनस वन के बराबर होता है। तो यहाँ पर रख दीजिए iota square equal to minus iota square equal to minus one और माइनस वन का वर्ग कीजिए तो यहाँ से हमें मिल जाएगा प्लस वन। तो इस तरीके से हम देख पा रहे हैं कि आयोटा का पावर फोर जो इसकी वैल्यू जो होती है वो वन होती है। तो ये जो स्टैंडर्ड रिजल्ट है iota iota square, iota cube और आयोटा का पावर फोर, इसे चलकर हम आगे इस्तेमाल करेंगे। तो अब हम देखते हैं कि सम्मिश्र संख्याओं की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसे प्रश्नों के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। तो यदि हमारे पास एक प्रश्न है, यदि a is greater than b, एक a का मान b से बड़ा है और प्रश्न है x equal to a plus b, तो इसका जो हमें हल मिलेगा वो एक ऋणात्मक संख्या होगी। उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, x plus five equal to three, तो हम लिखेंगे x equal to three minus five, तो हमें मिल जाएगा x equal to minus two. तो हम ये देख पा रहे हैं कि ये जो समीकरण है इसका हल प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय में शामिल नहीं है। तो ये जो n है प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है, उसका हम विस्तार करते हैं और उसे हम पूर्णांक संख्या बना लेते हैं। या विस्तार करने से हमें जो दूसरी संख्या मिलती है या समुच्चय मिलता है वह है पूर्णांक संख्याओं का समुच्चय। अब इस पूर्णांक संख्याओं के समुच्चय में ऋणात्मक संख्या भी है, धनात्मक संख्या भी है और शून्य भी शामिल है। एक दूसरा प्रश्न देखते हैं, x into a equal to b, जहां पर a जो है वो शून्य के बराबर नहीं है। तो इसे जब आप हल करेंगे तो x का मान जो है वो पूर्णांक संख्या नहीं होगी। अब वो कैसे, x equal to b by a होगा जो कि पूर्णांक संख्या नहीं है। तो पूर्णांक संख्या के समुच्चय का विस्तार करके हम लेकर के आते हैं परिमेय संख्याओं का समुच्चय, जिसे Q से प्रदर्शित करते हैं। अब अगले प्रश्न पर आते हैं जहां पर है x square equal to two. अब इसको जब हल करेंगे तो हमें परिमेय संख्या तो नहीं मिलने वाली है, कि हमें अपरिमेय संख्या मिलेगी। तो ये जो परिमेय संख्या है इसका विस्तार करके हम लेकर के आते हैं वास्तविक संख्याओं के समुच्चय, या फिर इस संख्या रेखा पर जितने बिंदुएं होती है वो सारे के सारे बिंदु वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में शामिल होता है। तो आगे हम देखते हैं सरलीकरण या फिर सिंप्लीफिकेशन। आयोटा के हमें धनात्मक घात देखने के लिए मिलेंगी और ऋणात्मक घात देखने के लिए मिलेंगी। इसे हम कैसे हल करते हैं, आइए चलिए देखते हैं। तो अगर आयोटा का पावर जो है वो 42 है या फिर 42 है तो इसे कैसे हल करेंगे। तो थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि आयोटा का मान square root over minus one, iota square minus one होता है और आयोटा का पावर थ्री ये माइनस आयोटा होता है और आयोटा का पावर फोर जो होता है वो वन होता है या प्लस वन होता है। तो ये जो धनात्मक संख्या के साथ जो हम कैलकुलेशन या गणना करते हैं वो काफ़ी आसान हो जाता है। तो चलिए पहले हम इसे देख लेते हैं।
42 डिवाइडेड बाई फोर किया जाए या बयालीस को हम चार से भाग देंगे तो ये दस बार में जाएगा, लेकिन शेषफल जो होगा वो दो होगा। तो इस तरीके से हम इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या, आयोटा का पावर फोर और यहाँ पर ये जो हमें पूर्णांक संख्या मिली थी ये टेन, आयोटा का पावर फोर और यहाँ पर ये पावर में आ जाएगा टेन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी मिल गया, लेकिन हमारे पास टू बचा हुआ है तो ये हो जाएगा आयोटा का पावर टू। घातांक के नियम से हमने ये जो बयालीस है या फोर्टी टू आयोटा का पावर फोर्टी टू है उसे हमने इस रूप में तोड़ लिया है। अब आपको पता है कि आयोटा का पावर फोर जो होता है ये वन होता है, तो उसका हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। आयोटा का पावर फोर वन और ये वन का पावर जो है ये टेन, और आयोटा स्क्वायर ये भी हमने देखा था ये होता है माइनस वन। तो वन का पावर टेन ये हमें वन मिलेगा और माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई है तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो होगी माइनस वन। तो इस तरीके से हम आयोटा का पावर फोर्टी टू हमने हल किया और हमें मिला माइनस वन। अगला प्रश्न है आयोटा का पावर ट्वेंटी सेवन। तो फिर से हमें कैलकुलेशन या गणना करने के लिए आसानी हो इसलिए हम इसे यहाँ पर ये हमने जो लिखा ये काइंड ऑफ रफ है, आपको एज it is ऐसे नहीं लिखना है अपने सॉल्यूशन में। फिर से हम सॉल्व करके देख लेते हैं। ट्वेंटी सेवन को जब फोर से डिवाइड करेंगे तो ये हमें मिलेगा सिक्स और थ्री रिमाइंडर आएगा या फिर शेषफल आएगा। तो देखिए six into four twenty four हो जाएगा, ट्वेंटी फोर में थ्री को ऐड करेंगे मिलेगा ट्वेंटी सेवन। तो इस तरीके से इसको हम यूज़ करते हैं। आयोटा का पावर ट्वेंटी सेवन है, इसे लिखा जा सकता है आयोटा का पावर फोर, ये वाली संख्या, उसके बाद ये वाली संख्या मल्टीप्लाई में आ जाएगी पावर में, एंड then iota का पावर थ्री, ये वाला थ्री यहाँ पर। अब हम जानते हैं कि आयोटा का पावर फोर जो होता है ये वन होता है, तो हम यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे वन और वन का पावर सिक्स। आयोटा का पावर थ्री इसे हमने हल किया था, ये होता है माइनस आयोटा, या फिर अगर आप इसे और लिखना चाहें, हल करना चाहें तो इसे आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा भी कर सकते हैं। अब ये वन का पावर सिक्स हमें वन मिलेगा, one into something that that number, या वो संख्या हमें मिलेगी। आयोटा का पावर टू ये होता है माइनस वन और आयोटा तो आयोटा है, माइनस वन से आयोटा का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस आयोटा। तो इस तरीके से हमने देखा कि आयोटा का पावर ट्वेंटी सेवन को हल करने पे हमें जो मान मिला है वह है माइनस आयोटा। इसके बाद हम देखते हैं कि ये जब संख्याएँ आयोटा का घात में जो संख्या है वो अगर ऋणात्मक होगी तो हम कैसे करेंगे। तो चलिए इसी प्रश्न को लेकर के चलते हैं, लेकिन यहाँ पर हम आयोटा का जो घात है उसे ऋणात्मक लेकर के चलेंगे। आयोटा का पावर माइनस फोर्टी टू।
तो घातांक के नियम से आपने देखा था कि x का घात यदि ऋणात्मक संख्या होती है तो उसे आप एक बटे करके उस संख्या को हम ऐसा लिख देते हैं। तो इसका हम इस्तेमाल करेंगे और आयोटा का पावर ऋण बयालीस या फिर माइनस फोर्टी टू इसे हम लिख सकते हैं वन अपॉन आयोटा का पावर फोर्टी टू। अब ये जो संख्या है आपने पहले ही हल कर ली है यहाँ पर, सिमिलरली उसी तरीके से हम इसको यहाँ पर भी हल करेंगे तो ये एक बटे में आ जाएगा और ये आपको मिलेगा आयोटा का पावर फोर और इसके पावर में यहाँ पर आ जाएगा टेन और फिर आयोटा का पावर टू, जैसा कि हमने यहाँ पर किया हुआ है। सिमिलरली आगे हल करेंगे, आयोटा का पावर फोर ये वन होता है और वन का पावर टेन हमें वन मिलेगा। आयोटा का पावर टू ये माइनस वन होता है। अब इसे आगे हल करते हैं तो यहाँ पर हमें मिलेगा वन अपॉन माइनस वन, इसे हम इक्वल टू लिख सकते हैं माइनस वन। तो इस तरीके से हमें जो मान मिला है आयोटा का power minus forty two equal to minus one. तो इसी तरीके से हम और प्रश्नों को हल कर सकते हैं जिसमें आयोटा की घात धनात्मक संख्या भी हो सकती है और ऋणात्मक संख्या भी हो सकती है।
तो अभी जो हमने हल किया सम्मिश्र संख्याओं का सरलीकरण जो किया है, उसे हम कुछ इस तरीके से सूत्र बना सकते हैं कि n by four equal to m and r by four. इसका मतलब यह है कि n को जब हम चार से भाग देंगे तो हमें भागफल m मिलेगा जो कि एक संख्या होगी, पूर्णांक संख्या होगी, और r मिलेगा जो कि शेषफल होगा। तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं आयोटा का power n equal to iota का power four m plus r, जहां पर r zero is less than और equal to r is less than four होगा। इसका मतलब ये कि r का मान शून्य भी हो सकता है, ये r का मान शून्य से चार के बीच में लाई करेगा। सम्मिश्र संख्याएं या COMPLEX NUMBER, तो सम्मिश्र संख्याओं को हम कैपिटल Z या Z से प्रदर्शित करते हैं, जिसे हम लिखते हैं a प्लस आयोटा b, जहां पर a और b वास्तविक संख्याओं के समुच्चय का अवयव है। इसे कुछ इस प्रकार पढ़ा जाता है, z equal to a plus iota b such that a b belongs to R। और इसे अगर क्रमिक युग्म के रूप में लिखा जाए तो हम लिखेंगे इक्वल टू, जैसे बिंदु के निर्देशांक को लिखते हैं a कॉमा बी, एक ब्रैकेट के अंदर में ये a कॉमा बी हम लिखेंगे। सामान्यतः सम्मिश्र संख्याओं को a प्लस आयोटा बी या फिर x प्लस आयोटा वाई, इन दोनों का इस्तेमाल करके ही प्रदर्शित किया जाता है। तो हम ये भी लिख सकते हैं z equal to x plus iota y such that x y belongs to R, और इसका यदि हमें क्रमिक युग्म लिखना हो तो x कॉमा वाई।
देखिए, हम ये कह सकते हैं कि सम्मिश्र संख्या जो है वास्तविक और अधिकल्पित भाग से मिलकर बना होता है। तो यहाँ पर जो जो a दिखाई दे रहा है यह वास्तविक भाग है और आयोटा के साथ में जो b है वह इसका काल्पनिक भाग है या वह भाग जो है काल्पनिक भाग कहलाता है। तो इसे हम लिखते हैं real part of z equal to a और imaginary part of z equal to b। ये आर ई मतलब रियल और z मतलब उस सम्मिश्र संख्या का real part equal to a और I am imaginary से लिया गया है या काल्पनिक जिसे हम कहते हैं I am of z मतलब imaginary part of z equal to b। तो चलिए कुछ और उदाहरण लेते हैं। यदि z1 one equal to two plus three iota हो तो इसे, इसका हमें रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट, वास्तविक और अवास्तविक भाग हमें लिखना है। तो जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले देखा था, real part of z1 equal to two होगा और imaginary part of z1 ये थ्री के बराबर होगा। एक दूसरा उदाहरण, z2 equal to minus three plus four iota. तो देखिए यहाँ पर ये जो माइनस थ्री है ये इसका रियल पार्ट है और आयोटा जिस टर्म के साथ जुड़ा हुआ है वह उसका काल्पनिक भाग है। तो हम लिखेंगे real part of z2 equal to minus three और imaginary part of z2 equal to four. तो हमने ये देखा कि सम्मिश्र संख्या को कैसे क्रमिक युग्म में लिखा जाता है, ऑर्डर्ड पेयर में लिखा जाता है। अब हम ऑर्डर्ड पेयर से सम्मिश्र संख्या लिखेंगे या फिर क्रमिक युग्म से सम्मिश्र संख्या का निर्माण करेंगे। यदि हमें z5 five equal to four comma three ये क्रमिक युग्म दिया जाए तो इसके लिए हम सम्मिश्र संख्या लिखेंगे z5 five equal to four plus three iota. तो ये जो क्रमिक युग्म होता है उसका पहला अवयव वास्तविक भाग और दूसरा अवयव काल्पनिक भाग को प्रदर्शित करता है। इसी तरीके से यदि z6 हमें दिया जाए माइनस टू माइनस सिक्स तो हम लिखेंगे z6 equal to minus two minus six iota. तो आपको चिन्ह में कोई परिवर्तन नहीं करना है, पहला अवयव प्लस आयोटा इंटू दूसरा अवयव, इस तरीके से आपको लिखना है। यदि z equal to a plus iota b हो और उसमें b equal to यदि जीरो हो तो हम यह कहेंगे कि यह सम्मिश्र संख्या जो है एक शुद्ध वास्तविक संख्या है या फिर प्योरली रियल नंबर है। और इसी तरीके से यदि z equal to a plus iota b में a का मान शून्य हो तो हम कहेंगे कि यह एक शुद्ध अधिकल्पित संख्या है या फिर प्योरली इमेजिनरी नंबर है।
सम्मिश्र संख्याओं के संयुग्मी या फिर कंजुगेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स। तो किसी दी गई सम्मिश्र संख्या में हम जानते हैं कि एक पार्ट रियल पार्ट होता है और दूसरा पार्ट इमेजिनरी पार्ट होता है। तो रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट के बीच में जो चिन्ह दिया गया है उसे यदि हम बदल कर लिखें तो हमें उस संख्या का, सम्मिश्र संख्या का संयुग्मी मिलेगा। Z equal to A plus iota B है तो इसके संयुग्मी को z बार से प्रदर्शित करते हैं और z बार इक्वल टू हो जाएगा a minus आयोटा b। यदि एक सम्मिश्र संख्या z2 equal to a minus iota b हो तो इसका जो संयुग्मी है उसे हम लिखेंगे z2 bar equal to a plus iota b। तो हमने थोड़ी देर पहले क्या कहा था कि वास्तविक भाग और अधिकल्पित भाग के बीच में जो चिन्ह होता है उसे हम परिवर्तित करके लिख देते हैं। इसी तरीके से यदि z3 equal to minus a plus iota b हो तो हम लिखेंगे z3 बार या z3 का संयुग्मी जो होगा वो minus a minus iota b के बराबर होगा। z4 equal to minus a minus iota b हो तो z4 बार या z4 का संयुग्मी इसे हम लिखेंगे minus a plus iota b। तो यदि हम इस सम्मिश्र संख्या को एक समतल पर निरूपित करें बिंदु के रूप में तो हम इसे अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। उदाहरण के तौर पर यदि z1 equal to one plus two iota ले लिया जाए तो इसका वास्तविक भाग है वन और इसका इमेजिनरी भाग जो है वो टू आयोटा है। तो हम लिख सकते हैं real part of z1 equal to one and imaginary part of z1 equal to two. तो ये जो x अक्ष है इसमें हम रियल पार्ट ऑफ z को प्रदर्शित करेंगे और y अक्ष जो होता है इसमें हम इमेजिनरी पार्ट ऑफ z को प्रदर्शित करेंगे। ये दोनों अक्ष जिस बिंदु पर प्रतिच्छेद करते हैं उस बिंदु को हम मूल बिंदु या फिर O से प्रदर्शित करते हैं। तो चलिए, रियल पार्ट जो है वो वन है, जैसे आप संख्या रेखा बनाते हैं वन टू थ्री, उसी तरीके से हम इसमें भी उन बिंदुओं को प्रदर्शित कर लेंगे। इसके बाद वन टू, ये क्रमिक युग्म में जो हमें मिल रहा है क्या मिल रहा है वन टू। तो वन जो होगा वो रियल पार्ट वाले अक्ष में जो एक है वहां से मिलेंगे और ये जो टू है वो इमेजिनरी पार्ट ऑफ z वाला जो एक्सिस है वहां से लेंगे। तो यहां पर ये जो बिंदु एक है इससे हम एक सीधी रेखा खींचते हैं जो कि इमेजिनरी एक्सिस के समांतर होगा और उसी तरीके से ये जो इमेजिनरी एक्सिस पर जो बिंदु टू है या दो है उससे हम रियल पार्ट ऑफ z या वास्तविक अक्ष के समांतर एक रेखा खींचते हैं। तो ये दोनों रेखाएं जिस बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है वह बिंदु है एक दो। तो यही बिंदु उस सम्मिश्र संख्या को प्रदर्शित करती है। इसी तरीके से यदि z1 का बार हम ले लें तो वन माइनस टू आयोटा मिलेगा और वन माइनस टू आयोटा को हम प्लॉट करें तो यह बिंदु हमें चौथे चतुर्थांश पर यहाँ पर दिखाई देगा। और अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो वास्तविक अक्ष है, वह एक दर्पण की भांति या मिरर की भांति व्यवहार कर रहा है, क्योंकि ये जो एक दो है, वहाँ से यदि हम लंब खींचे इस वास्तविक अक्ष पर, और यहाँ पर ये जो वन माइनस टू है, यहाँ से भी हम एक लंब खींचे वास्तविक अक्ष पर तो ये जो दोनों लंबाइयाँ हैं, ये भी बराबर होंगी। उसी तरीके से ओ को हम वन टू से मिला देते हैं और ओ को हम वन माइनस टू से मिला देते हैं। तो ये दोनों लंबाइयाँ भी आपस में बराबर हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि किसी सम्मिश्र संख्या का संयुग्मी वास्तविक अक्ष के परितः उसका एक प्रतिबिंब है। अब हम देखते हैं संयुग्मी सम्मिश्र संख्याओं के गुणधर्म। तो इसमें पहला गुणधर्म आता है, किसी सम्मिश्र संख्या की संयुग्मी का संयुग्मी वही सम्मिश्र संख्या होती है। अर्थात z बार का बार अगर हम लगा दें तो हमें वही सम्मिश्र संख्या मिलेगी जो कि होगी z। तो इसे हम लिखते हैं z बार का बार इक्वल टू z। दूसरा गुणधर्म है किसी सम्मिश्र संख्या और उसके संयुग्मी का योग एवं गुणनफल वास्तविक संख्याएँ होती है। तो इसे हम लिख सकते हैं z plus z bar equal to two times real part of z। उदाहरण के तौर पर यदि हम लिख लें z equal to x plus iota y तो हमें z बार मिलेगा x माइनस आयोटा y, और इन दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा z plus z bar equal to, ये देखिए माइनस आयोटा और प्लस आयोटा ये दोनों पद कैंसिल हो जाएँगे और अल्टीमेटली हमारे पास बच रहा है टू एक्स, और x क्या है? रियल पार्ट ऑफ़ z। तो इसे हम लिखेंगे z plus z bar equal to two times real part of z। अगला गुणधर्म है z minus z bar equal to two iota into imaginary part of z। तो जैसा कि हमने लिखा था z equal to x plus iota y और z bar equal to x minus iota y। तो यदि आप z माइनस z बार करेंगे तो आपको मिलेगा two into iota imaginary part of z। इसका मतलब ये है कि ये x प्लस x और माइनस x ये दोनों कैंसिल हो जाएँगे और हमें जो मिल रहा है वो क्या है, two times iota into y, और y क्या है, इमेजिनरी पार्ट ऑफ़ z। दो सम्मिश्र संख्याओं के योग या अंतर का संयुग्मी उन संख्याओं के संयुग्मी के योग या अंतर के बराबर होता है। अर्थात हम इसे कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, z1 plus z two का bar equal to z one bar plus z two bar तथा z1 माइनस जेड टू का बार इक्वल टू z1 का बार माइनस z2 बार। अगला गुणधर्म है दो सम्मिश्र संख्याओं के गुणनफल का संयुग्मी उन्हीं संख्याओं के संयुग्मी के गुणनफल के बराबर होता है। तो हम लिखेंगे z1 one into Z two का bar equal to z1 bar into z2 bar. अगला गुणधर्म, दो सम्मिश्र संख्याओं का भागफल का संयुग्मी उन संख्याओं के संयुग्मी के भागफल के बराबर होता है। अर्थात z1 upon Z two का bar equal to z1 bar upon z2 bar. अगला गुणधर्म है, यदि z और z बार इक्वल हो तो z जो होगा वो पूर्णतः या शुद्ध वास्तविक संख्या होगी, यह तभी संभव है। तो इसे हम लिखेंगे z equal to z bar implies and implied by z is purely real number, अर्थात z एक शुद्ध वास्तविक संख्या है। अगला गुणधर्म है z plus z bar equal to zero हो तो यह हमें देता है कि z जो है वो प्योरली इमेजिनरी नंबर है, अर्थात शुद्ध काल्पनिक संख्या है। दो सम्मिश्र संख्याओं की समानता, यदि z1 और z2 दो समान सम्मिश्र संख्याएँ हैं, यह केवल और केवल तभी संभव है जब real part of z1 equal to real part of z2 हो और imaginary part of z1 equal to imaginary part of z2 हो। कहने का तात्पर्य यह है कि पहली सम्मिश्र संख्या का वास्तविक भाग और दूसरी सम्मिश्र संख्या का वास्तविक भाग आपस में बराबर होंगे और पहली सम्मिश्र संख्या का काल्पनिक भाग और दूसरी सम्मिश्र संख्या का काल्पनिक भाग ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो दिया गया सम्मिश्र संख्या है ये दोनों बराबर है। तो इससे संबंधित आगे हम प्रश्न देखेंगे जिसमें हम तुलना करके जो चर राशि है उसका मान ज्ञात करेंगे।